जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं साल 2023 के पहले सूर्य ग्रहण के बारे में। इस साल का पहला सूर्य ग्रहण किस दिन लगेगा, कहाँ दिखाई देगा, सूर्य ग्रहण का सूतक काल का समय क्या होगा, सूर्य ग्रहण किस राशि में लगेगा, ग्रहण के समय योग नक्षत्र क्या होंगे और अन्य ग्रहों की स्थिति क्या होगी, और जानेंगे ग्रहण के समय क्या सावधानियाँ रखनी होंगी। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। दोस्तों सूर्य ग्रहण की घटना को महत्वपूर्ण माना जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जब सूर्य ग्रहण की स्थिति बनती है तो इसका असर सभी राशियों पर पड़ता है। कुछ राशियों पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है तो कुछ राशियों पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है और कुछ पर सामान्य प्रभाव पड़ता है। इसके साथ ही ग्रहण का असर देश और दुनिया पर भी दिखाई देता है। पंचांग के अनुसार साल 2023 का यह पहला सूर्य ग्रहण है, जो कि 20 अप्रैल 2023 दिन गुरुवार को बैसाख महीने के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को लगेगा और यह सूर्य ग्रहण मेष राशि में और अश्वनी नक्षत्र में लगेगा। तो सूर्य ग्रहण के दौरान 12 राशियों में से तीन राशियाँ ऐसी होंगी जिनके लिए तरक्की के नए रास्ते खुलेंगे और यह सूर्य ग्रहण बेहद शुभ योगों के और विशेष संयोगों के साथ लगेगा। सूर्य ग्रहण तब लगता है जब चंद्रमा सूरज और पृथ्वी के मध्य आ जाता है। तो साल का पहला सूर्य ग्रहण 20 अप्रैल 2023 को सुबह सात बजकर पाँच मिनट से प्रारंभ होगा, जो कि दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट पर समाप्त होगा। सूर्य ग्रहण की अवधि पाँच घंटे चौबीस मिनट होगी। हालाँकि भारत में यह सूर्य ग्रहण नजर नहीं आएगा। इस सूर्य ग्रहण में सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। वैसे तो सूर्य ग्रहण से 12 घंटे पहले सूतक काल समय हो जाता है और पंचांग के अनुसार भारत में सूर्य ग्रहण नजर नहीं आएगा, जिसके चलते सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। सूर्य ग्रहण का असर जहाँ पड़ने वाला है उनमें ऑस्ट्रेलिया, फिलीपींस, न्यूजीलैंड और दक्षिण महासागर शामिल हैं। तो सूर्यदेव इस दिन अपनी उच्च राशि मेष में होंगे और मेष राशि पर ही सूर्य ग्रहण पड़ेगा।
और सूर्य ग्रहण के समय अन्य ग्रहों की स्थिति को भी महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि ग्रहों की स्थिति से आपके ऊपर ग्रहण का प्रभाव क्या होगा, उसकी सही जानकारी ग्रहों की स्थिति ही बताती है। सूर्य ग्रहण के ठीक एक दिन बाद, यानी 21-22 अप्रैल की रात्रि को देवगुरु बृहस्पति तीन बजकर तैतीस मिनट पर अपनी स्वराशि मीन से निकलकर अपनी मित्र राशि मेष में प्रवेश कर जाएँगे। जब देवगुरु मेष राशि में प्रवेश करेंगे तो अस्त अवस्था में होंगे, क्योंकि 28 मार्च से देवगुरु अस्त अवस्था में आ जाएँगे। और फिर 27 अप्रैल की सुबह दो बजकर सात मिनट पर अस्त अवस्था से निकलकर उदय हो जाएँगे। जब गुरु मेष राशि में प्रवेश करेंगे तो वहाँ पहले से ही विराजमान राहु के साथ युति करेंगे और यहाँ राहु और देवगुरु के संयोग से गुरु चंडाल दोष प्रभावी हो जाएगा। देवगुरु की दृष्टि अमृत के समान फल देने वाली मानी जाती है। ये जिन भावों पर अपनी दृष्टि डालते हैं उनकी वृद्धि करते हैं और वैसे भी ये वृद्धि कारक ग्रह है, ज्ञान और धन के कारक हैं। तो सूर्य ग्रहण के पश्चात देवगुरु बृहस्पति का गोचर सकारात्मक परिणाम देने वाला होगा, जो ग्रहण के दोषों को भी कम करेगा। बात करें उन तीन राशियों के बारे में जिनकी किस्मत खुलने वाली है, तो पहली राशि है वृषभ राशि। और बात करें वृषभ राशि के लोगों के लिए ग्रहों की स्थिति क्या होगी, तो मंगलदेव इस दौरान ग्रहण के दौरान आपके द्वितीय भाव में होंगे, यानी धन भाव में होंगे, और यहाँ स्थित होकर आपके अष्टम भाव पर दृष्टि डालेंगे। तो ऐसे में परिवार का पूरा सहयोग आपको मिलेगा। इस दौरान आपकी वाणी कटु हो सकती है, तो इसलिए अपने गुस्से पर काबू रखना होगा। लेकिन यहाँ ग्रहों की स्थिति आपके जीवन को सकारात्मक रूप से प्रभावित करेगी। आपकी वेतन वृद्धि संभव होगी। कार्यस्थल पर किसी नए पद की ज़िम्मेदारी आपको प्राप्त हो सकती है। नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को शुभ समाचार प्राप्त होगा। नौकरी पेशेवर लोगों को नए अवसर प्राप्त होंगे। आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी। और सूर्य ग्रहण के दौरान एक ही घर में चार ग्रह मौजूद होंगे। मेष राशि में सूर्य, बुध, राहु और चंद्रमा मिलकर चतुर्ग्रही योग का निर्माण करेंगे। सूर्य बुध की युति से बुद्धादित्य योग भी बनेगा। शुक्रदेव आपकी ही राशि में विराजमान होंगे, यानी लग्न भाव में। तो इस दौरान आपका व्यक्तित्व प्रभावशाली होगा। आपका स्वभाव बहुत अच्छा होगा। लोग आपसे प्रभावित होंगे। समाज में एक अच्छी पहचान, एक अच्छी छवि आपको मिलेगी। मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी।
इस राशि के जो लोग साझेदारी में कोई कार्य कर रहे हैं, उन्हें भी अच्छे लाभ के अवसर प्राप्त होंगे। जीवन साथी का पूर्ण सहयोग मिलेगा। विदेशी स्रोतों से भी धन लाभ होने के योग बनेंगे। साथ ही शनि की कृपा दृष्टि से आपको अपने व्यापार में, व्यवसाय में अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। कैरियर में चार चाँद लगेंगे और सफलता आपके कदम चूमेगी। दूसरी राशि है मिथुन राशि। मिथुन राशि के लाभ भाव में, एकादश भाव में चार ग्रहों की युति होगी। तो इस दौरान अचानक धन लाभ होने के योग बनेंगे। स्वास्थ्य बहुत अच्छा होगा, पुरानी चली आ रही बीमारी खत्म होगी और आपके स्वास्थ्य का असर आपके कारोबार पर भी दिखाई देगा। आप ऊर्जा से लबरेज होंगे, ऊर्जा से भरपूर होंगे और अपने कार्य के प्रति एक्टिव नज़र आएँगे और अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जी तोड़ मेहनत करेंगे और सफलता भी आपको मिलेगी। प्रेम संबंध से जुड़े लोगों को कोई अच्छी खबर मिलेगी और संतान की ओर से शुभ समाचार की प्राप्ति होगी। नव दंपति को संतान प्राप्ति के योग बनेंगे। व्यापार में अच्छा लाभ मिलेगा। कुल मिलाकर यह समय काफ़ी अद्भुत साबित होगा। मान सम्मान में वृद्धि होगी। कारोबार से अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी और यहाँ शनि की कृपा दृष्टि से भाग्य का पूरा पूरा साथ आपको मिलेगा और गुरु आपके व्यापार में, व्यवसाय में अच्छे लाभ के अवसर देंगे। तो समय काफ़ी प्रभावशाली होगा। तीसरी राशि है धनु राशि। धनु राशि के लोगों पर सूर्य ग्रहण का शुभ प्रभाव पड़ेगा। इस दौरान आपको भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा और भाग्य के सहयोग से कुछ अच्छे काम बनेंगे, रुका हुआ काम चल पड़ेगा, कार्यस्थल पर कार्य की तारीफ़ होगी, साथियों का भी सहयोग मिलेगा, पारिवारिक जीवन भी सुखद होगा और आपके पंचम भाव में चार ग्रहों की स्थिति आपकी संतान से कोई अच्छा कार्य करवाएगी, संतान की ओर से कोई शुभ समाचार प्राप्त होगा, साथ ही संतान प्राप्ति के योग बनेंगे। प्रेम संबंध मज़बूत होंगे, आपसी रिश्तों में सुधार होगा और आपके ज्ञान में वृद्धि होगी, आपकी सोच बहुत दूरदृष्टि होगी। अपनी सूझबूझ से अपने कार्य क्षेत्र में अच्छे मुकाम हासिल करेंगे और यहाँ इन चार ग्रहों की संयुक्त दृष्टि आपके लाभ भाव पर पड़ेगी। तो ऐसे में लाभ के अच्छे अवसर आपको मिलेंगे, अच्छी बचत करने में आप कामयाब होंगे। साथ ही स्वास्थ्य भी अच्छा होगा और मित्रों का पूर्ण सहयोग मिलेगा। तो समय आपके लिए काफ़ी सुखद साबित होगा। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक।